So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के रिवीजन सेशन को। बताइए भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सा है? तो आंसर होगा केवड़िया, गुजरात। और अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्रेंडली हाईवे कौन सा बना, तो आंसर होगा दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। हाईवे से याद होगा इंदौर में एशिया का सबसे बड़ा हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक भी बना है, जिसकी लंबाई है 11.3 किलोमीटर और उसका नाम है नेट्रैक्स, N A T R A X. अच्छा बताओ रेलवे कब तक पूरी तरह से इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा? 2023 तक। और पूरी तरह रिन्यूएबल एनर्जी, ग्रीन एनर्जी पे चलने लगेगा 2030 तक। और अगर मैं आपसे पूछूं, चलो पूछ ही लेते हैं, इसका प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। प्रश्न सुनिए आप, 500 फुट पर विश्व का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन अभी ये कहां पे लगा है, किस राज्य में लगा है, ये बता दो। अगला देखिए, वर्ल्ड मॉस्किटो डे कब मनाया जाता है? 20 अगस्त को। इसकी थीम क्या थी? Reaching the zero malaria target. Malaria को खत्म करने का हमारा लक्ष्य 2030 ही है। मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, जबकि डेंगू मादा एडीज एजिप्टीज मच्छर के काटने से होता है। अब यह भी बता दो वर्ल्ड डेंगू डे कब मनाया जाता है। राष्ट्रीय युवा पुरस्कार ये मिला मोहम्मद आजम को। और युवा से याद आना चाहिए तीन पॉइंट, एक तो नेशनल यूथ डे, राष्ट्रीय युवा दिवस, स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन को यानी कि 12 जनवरी को, और इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को। हाथी दिवस भी हम 12 अगस्त को ही मनाते हैं। अभी ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स 2020 भी आया था, उसमें भारत 122वें स्थान पे था और टॉप पे सिंगापुर रहा। बताओ एटना ज्वालामुखी ये किस द्वीप पर स्थित है? तो आंसर होगा सिसिली द्वीप पर। और किस देश में? इटली में। इटली में स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी भी आपको मिलेगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिपारी द्वीप पर स्थित है। ये प्रश्न डायरेक्ट एग्जाम में पूछा गया था। और इससे एक और प्रश्न बनता है कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी। विसुवियस एक ज्वालामुखी है, वो भी आपको इटली में मिलेगा। कौन सा महाद्वीप जहां पर एक भी ज्वालामुखी नहीं है? ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? माउंट कोटोपैक्स, और ये आपको मिलेगा इक्वेडोर में। अच्छा, ज्वालामुखी में सबसे ज्यादा कौन सी गैस निकलती है? तो याद रखना जलवाष्प, वाटर वेपर। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट किलिमंजारो, तंजानिया देश में आपको मिलेगी ये। बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, इसके डायरेक्टर जनरल बताओ कौन है? ये तो अभी नए बने थे, पंकज कुमार सिंह नाम है। ITBP Indo Tibetan border police के डायरेक्टर जनरल हैं संजय अरोड़ा। और हाँ गाइज, अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है बढ़िया बैचेस ताकि आपकी तैयारी हो एकदम पक्की। तो आज ही सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस और पाएं अंकुश लांबा, आशीष अरोड़ा, निमिषा बंसल और इंडिया के और भी टॉप एडुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पर। देखो, आपको बैचेस बिल्कुल बेसिक से लेके बिल्कुल हाई लेवल तक मिल जाएंगे और जितने भी बैचेज हैं, जितने भी कोर्सेज हैं, उनमें आपको डेडिकेटेड डाउट सेशंस भी मिलेंगे। तो ये एक ऐसा मौका है जहां पे आप एडुकेटर्स के साथ लाइव इंटरेक्ट करके अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। और इसी सब्सक्रिप्शन में आपको मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, डिटेल्ड एनालिसिस और एक्सप्लेनेशन के साथ। तो अगर आप Bank एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सही मौका है इस अपॉर्चुनिटी का लाभ उठाने का। और देखिए, जितने भी अपकमिंग बैचेज हैं उनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जल्दी प्लस सब्सक्रिप्शन की फीस बढ़ा दी जाएगी। और हाँ, बिना कोई वक्त जाया कीजिए, सब्सक्राइब करें अनअकैडमी प्लस पर और इस मौके का फायदा उठाएं। तो करना क्या है, बेसिकली बिना कोई देरी किए जाइए और अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मेरा कोड इस्तेमाल करना मत भूलिएगा। कौन सा? CRACK EXAM 10, क्योंकि इसे यूज करते ही आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, आपकी फीस कम हो जाएगी। तो जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां जाकर के आप इसे चेक कर सकते हैं और इनका फायदा उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी किस महीने को कैंसर जागरूकता माह के रूप में मनाया गया? तो आंसर होगा अक्टूबर। कैंसर से याद आएगा वर्ल्ड कैंसर डे, जो कि 4 फरवरी को मनाया जाता है। इसकी थीम थी इस बार I am and I will. एक इंटरनेशनल चाइल्डहुड कैंसर डे भी होता है, वो भी फरवरी को मनाते हैं हम, 15 फरवरी को। और अभी हमने नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे मनाया 7 नवंबर को। बताइए विश्व कपास दिवस कब मनाया जाता है? 7 अक्टूबर को। थीम क्या थी? कॉटन फॉर गुड। भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया। और अभी इसके नए एयर चीफ मार्शल कौन बन गए? वी आर चौधरी बन गए। वैसे हमारे नए नेवल चीफ किसे नियुक्त किया गया, जो कि करमवीर सिंह का स्थान लेंगे? तो ये आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। बाकी भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ आप जानते ही हो, बिपिन रावत है। बताओ विश्व डाक दिवस कब होता है? 9 अक्टूबर को। बताओ विश्व डाक दिवस कब होता है? ये 9 अक्टूबर को होता है। इसकी थीम थी innovator to recover. National postal workers day यानी कि राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस 1 जुलाई को होता है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे साल में 2 बार होता है, अक्टूबर और मई के दूसरे शनिवार को। थीम क्या थी? Sing fly soar like a bird. बाकी नेशनल डॉक्टर डे ये 1 जुलाई को मनाते हैं। थीम थी सेव द सेवियर. विश्व युवा कौशल दिवस वर्ल्ड यूथ स्किल डे 15 जुलाई को। क्या थीम थी? युवा कौशल पोस्ट महामारी का पुनर्मूल्यांकन, reimagine youth skills post pandemic. World brain day 22 जुलाई को मनाया जाता है। क्या थीम थी? स्टॉप मल्टीपल स्क्लेरोसिस। विश्व आदिवासी दिवस यानी कि वर्ल्ड ट्राइबल डे 9 अगस्त बता ही दिया। थीम क्या थी? Leaving no one behind, indigenous people the call for a new society contract. विश्व जैव ईंधन दिवस वर्ल्ड बायोफ्यूल डे यानी कि बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना इसकी थीम थी और ये मनाया गया 10 अगस्त को।
तो अब पुराने महीने के Current Affairs का भी रिवीजन करेंगे। अच्छा बताइए, यूनेस्को ने किसे यूरोप महाद्वीप का सबसे बड़ा नदी संरक्षित क्षेत्र घोषित किया? तो आंसर होगा मूरा द्रवा डैन्यूब को। बताइए किसने नॉर्वे शतरंज ओपन 2021 का खिताब जीत लिया? तो आंसर होगा डी गुकेश ने। भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर हैं ये और दुनिया के सबसे युवा अभिमन्यु मिश्रा हैं। फिर से कनाडा के प्रधानमंत्री बन गए जस्टिन ट्रूडो। कनाडा की कैपिटल ओटावा होती है, करेंसी होती है कैनेडियन डॉलर। विश्व गुलाब दिवस कब मनाया गया? वर्ल्ड रोज डे 22 सितंबर को। और 22 सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे भी मनाते हैं, जिसकी थीम थी कीप द गिव अलाइव। अच्छा, आपको याद होगा एक चक्रवात आया था जिसका नाम गुलाब रखा था। आपको बताना है वो गुलाब नाम किस देश ने रखा था। अगला है the three Khans and the emergence of new India, ये बुक लिखी कावेरी बमजई ने। भारत के कितने बीच को इंटरनेशनल ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेट मिला? तो आंसर होगा दो। अभी दो भारतीय बीचों को इंटरनेशनल ब्लू फ्लैग का सर्टिफिकेट मिला था। ये है केरल और पुडुचेरी के बीच। इसी के साथ भारत में इंटरनेशनल ब्लू फ्लैग वाले भारत में 10 बीच हो गए हैं। अगला है आईपीएल इतिहास में किसी भी एक टीम के लिए 200 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बने थे विराट कोहली। अभी आईपीएल का चौदहवां संस्करण हुआ था, कहाँ पे? यूनाइटेड अरब अमीरात में। अगला वाला जो 15 होगा वो भारत में होगा, उसमें दो नई टीमें और जुड़ गई हैं। चलो बताओ वो कौन कौन सी नई टीमें हैं। फोर्ब्स की 2021 में दुनिया के सर्वाधिक कमाई करने वालों के फुटबॉलर्स की सूची में टॉप पे रहे कौन? Cristiano Ronaldo. बताइए अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस इंटरनेशनल साइन लैंग्वेजेस डे कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 23 सितंबर को। थीम थी we sign for human rights. Assam में चाय उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए जिले में चाय पार्क, किस जिले में चाय पार्क स्थापित किया गया? तो कामरूप जिले में, कामरूप जिले के चाय गांव में। किसे नागरिक उड्डयन सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा राजीव बंसल को और इसके मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया। आईपीएल के इतिहास में एक टीम के खिलाफ 1000 रन बनाने वाले पहले क्रिकेटर बने रोहित शर्मा, मुंबई इंडियंस के कप्तान हैं ये। और अभी आईपीएल के इतिहास में किसी भी एक टीम के लिए 200 मैच खेलने वाले पहले क्रिकेटर बने कौन? विराट कोहली। अभी हमने पीछे ही पढ़ा है इनके बारे में, है ना, तो इसे कोरिलेट करके याद रख लो। ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में बेंगलुरु कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा तेईसवें स्थान पे। फ्रीडम हाउस ग्रुप की रिपोर्ट के अनुसार इंटरनेट की स्वतंत्रता के मामले में दुनिया में सबसे खराब देश बताया गया चाइना को। किसने दोहा में अपना चौबीसवां विश्व स्नूकर खिताब जीता? तो आंसर होगा पंकज आडवाणी ने। वाणिज्य सप्ताह ये कब से कब तक मनाया गया? 20 से 26 सितंबर तक। और किस देश के प्रधानमंत्री को sustainable development goal progress award से सम्मानित किया गया? बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना को। पंजाब के नए मुख्य सचिव बने कौन? अनिरुद्ध तिवारी।
और यहाँ के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी है और गवर्नर नए बन गए बनवारी लाल पुरोहित। बताइए देश का पहला आर्टिफिशियल सलालम कोर्स ये कहाँ पे बनेगा? सलालम ये खेल है, तो आंसर होगा भोपाल में। और 1000 वनडे मैच खेलने वाली विश्व की पहली टीम कौन सी बन गई? तो आंसर होगी भारत। अभी एक हजारवा इसने वनडे किसके खिलाफ खेला? वेस्ट इंडीज के खिलाफ। और पहला वाला खेला था 1974 में इंग्लैंड के खिलाफ। देश का दूसरा सबसे ऊंचा राष्ट्रीय ध्वज कहाँ पे फहराया गया? अरुणाचल प्रदेश में। किसे power system operation corporation limited का सीएमडी बनाया गया? एस आर नरसिम्हन को। देश के तीसरे बॉर्डर हाट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? त्रिपुरा में। प्री प्राइमरी छात्रों के लिए खुले मैदान में कक्षाएं आयोजित करने के लिए पराय शिक्षालय यानी कि पड़ोस स्कूल को शुरू किया पश्चिम बंगाल ने। अंडर 19 विश्व कप का खिताब किसने जीता? भारत ने, इंग्लैंड को हरा करके। और इसमें प्लेयर ऑफ द मैच रहे थे राज अंगद बावा, पांच विकेट लिए इन्होंने। शासन में सुधार करने के लिए प्रोजेक्ट सद्भावना शुरू किया असम सरकार ने। किस राज्य ने CLAP C L A P CLAP कार्यक्रम शुरू किया? तो आंध्र प्रदेश ने। क्लैप मतलब हो गया क्लीन अप आंध्र प्रदेश, स्वच्छ आंध्र प्रदेश कार्यक्रम। लता मंगेशकर जी का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? 2001 को। कौन सी फेलोशिप केंद्र सरकार के द्वारा अपने वेस्ट टू वेल्थ मिशन के तहत शुरू की? तो आंसर होगा स्वच्छता सारथी। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में इसे शेयर करना मत भूलना प्लीज़।